हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बहुत ही खास वीडियो में। और आज की वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि बेटा होने के कौन-कौन से लक्षण होते हैं। इस टॉपिक को लेकर काफ़ी जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उन्हें बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, क्योंकि जब उनकी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है तो आने वाले बच्चे को लेकर बहुत ज़्यादा खुशी होती है। साथ ही साथ ये भी उन्हें उत्सुकता होती है कि आने वाला बेबी लड़का होगा या फिर लड़की होगी। तो आज हम आपको काफ़ी सारे ऐसे लक्षणों के बारे में बात करेंगे, काफ़ी सारे ऐसे लक्षणों के बारे में बताएंगे जो काफ़ी सही माने जाते हैं लड़का होने के टाइम पर। और मैं आपको ये बताऊंगी कि क्या ये लक्षण वाकई में हंड्रेड परसेंट वर्क करते हैं या फिर नहीं, इनका क्या साइंटिफिकली प्रूफ है या फिर नहीं, इनमें कितनी सच्चाई होती है, वो सारी ही जानकारी इस एक वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगी। बस आपको क्या करना है कि वीडियो को आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट जानना, सच्चाई जानना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी होता है गर्भावस्था के दौरान। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी है उसे दबाकर ऑल बटन पर प्रेस कर लें, जिससे कि गाइस हमारी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए गाइस आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। पहला जो लक्षण है वो है आपके पैरों में सूजन को लेकर और आपके टांगों में दर्द को लेकर। दोस्तों माना जाता है कि अगर गर्भावस्था के दौरान पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है तो ये संकेत बताता है कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। और ऐसा भी माना जाता है, काफ़ी लोगों की मान्यताएं होती हैं कि अगर आपके टांगों में ऐंठन होती है, दर्द की प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है, तो ये भी संकेत लड़का होने की निशानी होती है। तो दोस्तों इसका एक बहुत बड़ा रीज़न भी हो सकता है, क्योंकि गर्भावस्था का जब दूसरा और तीसरा तिमाही स्टार्ट होता है तो आपका वजन बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है। और वजन जब आपका तेज़ी से बढ़ता है उसका प्रेशर आपके टांगों पे, आपके पैरों पर दबाव पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, नीचे की तरफ बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है। और दबाव पड़ने की वजह से आपके पैरों में सूजन भी आ सकती है, आपके टांगों में ऐंठन, दर्द, झंझनाहट की प्रॉब्लम भी आपको फेस करनी पड़ सकती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। और दोस्तों इसका एक मुख्य कारण ये भी हो सकता है कि अगर गर्भावस्था के दौरान ठंडा पानी ज़्यादा पी रही हैं, गर्मियों के टाइम पर खड़े होकर पानी पी रही हैं, या फिर ठंडी चीज़ों का ज़्यादा सेवन आप करती हैं, फ्रिज में रखी हुई चीज़ों का सेवन आप ज़्यादा करती हैं, या फिर किसी भी स्थान पर जैसे कि खाना बनाती हैं और आप ज़्यादा देर तक खड़ी रहेंगी प्रेगनेंसी के दौरान, तो इससे भी दोस्तों आपके पैरों में सूजन आ सकती है और टांगों में भी दर्द हो सकता है, क्योंकि जो आपकी मांसपेशियां होती है ना वो बहुत ज़्यादा थक जाती है और जब आप लेटती हैं, सोने जाती हैं तो ये प्रॉब्लम आपको ज़्यादा महसूस होती है। तो इसका मुख्य रीज़न भी होता है। ज़रूरी नहीं ये लड़का और लड़की होने का ही संकेत होता है, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता है दोस्तों। चलिए आप जान लेते हैं दूसरे लक्षण के बारे में। दूसरा जो लक्षण है वो है आपके निप्पल को लेकर। काफ़ी सारे प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं जिनके निप्पल का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है और काफ़ी सारी महिलाएं ऐसी भी होती हैं जिनके निप्पल का कलर ज़्यादा डार्क नहीं होता है। लेकिन दोस्तों माना जाता है कि अगर गर्भवती स्त्रियों के निप्पल का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो रहा है तो ये निशानी लड़का होने की होती है, जबकि अगर आपके निप्पल का कलर ज़्यादा डार्क नहीं हो रहा है तो ये लड़की होने की निशानी होती है। लेकिन इसकी हंड्रेड परसेंट सच्चाई क्या है, चलिए वो जान लेते हैं। तो दोस्तों प्रेगनेंसी हार्मोन्स के कारण शरीर में ज़्यादा मेलेनिन बनने लगता है। ये एक प्रकार का पिगमेंट होता है जिसकी वजह से स्किन के रंग में बदलाव आता है। ज़्यादा मेलेनिन से स्किन डार्क होने लगती है, स्किन काली होने लगती है। ख़ास तौर पर स्किन के उस हिस्से जिन पर पहले से ही ज़्यादा पिगमेंट होता है, जो हिस्सा पहले से ही काला होता है तो वो और ज़्यादा काला होने लगता है, जैसे कि निप्पल के आसपास का स्थान। प्रेगनेंसी के आखिरी दिनों में ब्रेस्ट के साइज के साथ साथ निप्पल का साइज भी बढ़ता है क्योंकि वो खुद को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए तैयार कर रहे होते हैं। अब दोस्तों ये जानते हैं कि आखिर ये निप्पल का कलर डार्क कब तक रहता है। दोस्तों जैसे जैसे प्रेगनेंसी का समय बढ़ता है वैसे वैसे निप्पल का रंग डार्क होने लगता है, जबकि डिलीवरी के बाद जब आपकी डिलीवरी हो जाती है तो ये अपने आप से ही नॉर्मल हो जाते हैं। जैसे प्रेगनेंसी से पहले आपके निप्पल दिखाई दिया करते थे वैसे ही सेम हो जाते हैं। इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन काफ़ी लोगों ने इसे लड़का लड़की से जोड़ दिया है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये सिर्फ हमारे हार्मोन्स, हमारी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है। कोई भी लड़का और लड़की होने का लक्षण हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है, क्योंकि इन लक्षणों का कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं होता है। और इसीलिए अगर आप गर्भवती हैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करती हूँ कि इन लक्षणों पर आपको कभी भी हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट नहीं करना है। सिर्फ आपको अपने, अपनी प्रेगनेंसी पर ध्यान रखना है, अपनी डाइट में अच्छी अच्छी चीज़ों को शामिल करना है ताकि आपका होने वाला बेबी एकदम हेल्दी पैदा हो। तो आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अगर हमारी वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।